लाउश्कार दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त पर्दिकुमार बांगणे को आपका इसकारगम कनााम है आपकी अन्रोधपर दोस्तों आपके आन्रोधपर आज में आपके वता हुआ भार्ति कर्ण के मश्यूर हाउस से भी नेता जैनुद दिन जिनнее हम ए सी जय जैनुत दिन के नाम से भी जानते हैं दोस्तों अगर आप पर चैनल को पहरी बार देख रहे हैं तो आप संडोध है कि आप इसे लाइक करें वीडियो के निचे राट कलोर के बटन है उसे दबा के सबस्क्राइब करें बाज़ों बैक बैल है उसे भी दबाए ताकि मैं जो भ से अभी नेता थे जिनने मलालम में डेड़ सो से अधिक फिल्मों में अभिनाय किया सेनद दिन का जन्म 12 मई 1915 को कोचिन त्रावन को राज कोचिन वर्तवान में एरना कुलम केरल भारत में हुआ जनुत दिन ने अपने केरियर की शुरुआत कोचिन कला भवन में एक मिलेक क्री आर्टिस्ट के रूप में की थी वो अभी नेता मधू की नकल करने में माहिर थे जा दोस्तों मली आलम के मश्यूर एक्टर मधू इनकी वो मिलेकर किया करते थे खासकर चेमिन ने पारी कुट्टी के तोर तरिकों की वो पहली बार पी ए बकर दोरा निर्देशित 1986 सिले के 1909 तक 13 वर्ष के अवधी में डेर्जों से भी अधिक फिल्मों में अभिने किया जैनुद दिन फिल्म सियामीन उरकटकल में सियामीन जड़वा के रूप में उनकी भूविका के लिए जाना गया जिसमें उन्हें मनियान पिल्ला राजू के साथ जुड़े ज़व के रूप में दिखाया गया था जैने दिन में मीनिक्स, परेड, हिटलर, काबली वाला, लाल सलाम, कासर गोए, खादर भाई और एलन चेरी, थमर ककल में अपनी भूमिकाओं में उतक्रिष्ठ प्रदर्शन के लिए याद क्या जाएगा 1990 के दशक के अंत में वो श्वास सम्मदित भुमारी से पीडित होने लगे जैने दिन में 1999 के कारगिल युग में मृतकों के परिवार के लिए धन जोटाने के लिए Association of Malayalam Movie Artist जोड़ा एजित एक स्टेज कारकरम के सदस्य के रुपे भाग लिया ये उनका आखरी स्टेज कारकरम था AC समय दिन का जन्म 12 माई 1902 को कोचिन त्रावान को राज कोचिन जो केरल में है यहां परगवा था जन्मद दिन की शादी 1982 में लैला से हुई जो Government Vocational Higher Secondary School में हिंदी सिक्षक के रूप में कार्य रग थी उनके दो बेटे जिन्चिल और जिन्चिल है जिन्चिल ने एमे पूरा किया उन्होंने अन्फिया से शादी की और उन्होंने मल्यालम फिल पुत्थुमू खंगल 2010 में अपनी किस्मत आजमाई वहीं जिन्चिल ने कम्पिटर इंजिन्चिल में इसनाथ तक की पढ़ाई पूरी की जिन्चिल जैमने दिन ने अरजुन अशोकन के साथ 2014 की मल्यालम फिल टू लेट अन्बाडी टाकिज में अबने की शुरुआत की चार नॉम्बर 1999 को कोचिन के एक नीजी अस्पताल में श्वास सम्मंदित जैकिलताओं के कारण उनके ब्रित्य हो गई म्रित्यू के समय उनके उम्र 47 वर्ष की थी उनकी आखरी फिर्म थी एजू पुन्ना धरकन दोस्तों एक बार सुषित में फिर जानकरी देना चाहूँगा मैं आपको जनित दिन एक मिमेकरी आर्टिस्ट थे अवनेता के रुप में लगभग 13 वर्ष तक मल्यालम सिनेमा में काम किया उन्होंने अपने केरियर की शुरवात कला भावन में मिमेकरी आर्टिस्ट के तरपी की उन्होंने 1984 में आई माई डियर कुप्टी चत्रामी से अपने फिल्मी केरियर की शुरवात की जनित दिन के फिल्मी केरियर की सब्चे उलेकनी मुमीका फिल्म सियामीज ट्विंस में थी जैनित दिन ने फिल्म में मनियन पिल्नई राजु के साथ जुड़े हुए जुड़ा बच्चे में से एक किमिनी का निवाई जैनित दिन के करीबी दोस्त में से एक रफिक जलील फिल्म के पटकता लेखक थे रफिक जलील का कहना है कि जैनित दिन एक सहकर्मी और भाईचारे वाले दोस्त थे, उन्हें कभी नहीं बुलाए जा सकता, रफिक जलील बताते है कि जैनित दिन मेरे घनिष्ट मित्र थे, मेरा नाम जैनू, हम दोनों कोच्चिन से हैं, ये कलाभवन आने से पहने का रिस्ता है, हमने कई स पहने किया, उन दोनों जैरातर शाम को हम कोच्ची और उसके आसपास घुमते थे और फिल्में देखा करते थे, हम दोनों वास्ता में फिल्म के लिए कुछ करना चाहते थे, माई डियर कुप्टी चित्मी में काम किया उन्हें, बाद में उन्हें कोमेडिव होनी काओं के जरिये दर्शकों का प्यार मिला, जनुदिन ने मौका मांगने में संकुछ नहीं की, वो आगे बरने में माहिर था, सिद्धिकी लाल सिद्धिकी ने सियामीन ट्वीज फिल्म प्रजेक्ट लेकर आये, भारत में पहली बार कोई ऐसी फिल्म बन रहे थी, जो देश में जू इसके साथ फिल्म बनाने की योजला बना रहा है, उस दिन मेरे दिमाग में नादिर्शा और दिलिप ही थे, क्योंकि मुझे लगा कि उनकी अच्छी समानता है और वे घनिश्ट मित्र है, नादिर्शा इस प्रजेक्ट की और आकाशित हुए, लेकिन दिलिप में ज्यादा प्रजेक्ट की फिल्मों में अविनक कर चुके थे, लेकिन ये पहली बाद था कि जैनिश्ट दिन इतना फुन लेंट रूल कर रहे थे, कई लोगों को जैनु को ये कहकर हतो साहित करने की कोशिश की, कि अगर उन्हें ने फिल्म बनाई तो उन्हें सफलता नहीं मिलेगी, कई बाधा और कटनाईों खुक्तार करने के बाद ये फिल्म पूरी हुई, 26 लाग की लागत से बनी, इस फिल्म में सिना घरों से 1.5 करोड का कलेक्शन किया, इसके बाद जैनु दिन की छवी बदल गई और उन्हें अच्छे रूल मिलने लगे, जैनु को हाली की दिनों मे कोई बड़ी वित्ती समस्चा नहीं थी, क्योंकि इनकी पत्मे भी मौकरी किया करती थी, जैनु सांस की बिमारे का इलाज धुन रहे थे, लेकिन जब इलाज का अंतिन चैनल पहुँच गया, तो उन्हें यह एसास हुए कि अब वो नहीं बच पाएंगे, तो उन्हें अप अपने घर में जाने का फैसला किया और वो अपने घर गए, दो तिन दिन बाद ही इनकी बित्तियों हो गई, इनकी बित्तियों चार नॉम्बर 1909 को कोच्ची, एनना कूलं केरल भारत में हुई, इन्होंने 1936 लेकि 1909 तक लगातार फिल्मों में काम किया, इनकी पत्नी के न 1982 में इनकी पहली फिल्म चपो, जिसमें इनमे में वासू का करेक्टर निवाया था, 1984 में मेरी प्रिया कुट्टी चथन, 1986 में पपन, प्रिये पपेटी पपन, 1989 में चाणक्षन, 1990 में लाल सलाम, डाक्टर पसुपती, शुभ्यात्रा इंडर जानाम, 1999 में अप्पू, कटूयम, कुजाचन, और पोस्ट बॉक्स नंबर 27, 1999 में ही नकल परेड, सुल्तान, अमरम, 1922 में पांडू पाड़ोरू, राजकुमारी, उटी पत्नम, 1922 में राजावू, सुभाग्यम, कौशल, गांधारी, 1993 में बरम, पूनी चामी, जैकपॉट, सीमा शुर्क डैरी, भाग्यवान, काडाल, सुधी नाम, सुखन, सुखा करम, वर्भलम, 1964 में ग्रोथम, नेपोलियन, मुमिक्स एक्शन 500, मंगल सुत्रम, बाक्षर, थंबूली कडपूरम, विशेश दस्ता, 1996 में टॉम जेरी, मंदरगा, हिटलर, 1987 में रक्त साक, शीकल, सिंदबाद, चारली चैपलिन, 1999 में नीरम, मेरी प्रिक, कराडी, एजुपुन्ना, थरकन, और आजाधी, तो इसी के साथ, आपने दोस्त, वर्धिप कुमार बांगड़े को, इस कारकन से जाने की इजाधत देजिए, नशकार, जाए,